आज मैं आप लोगों को दुनिया का सबसे तेज शक्तिशाली स्त्री और पुरुष वशीकरण टोटका बतलाऊंगा, जिससे कि आप अपने घर में ही बैठे सिर्फ आपको एक बार ही करना है, एक बार में ही आपका हमेशा हमेशा के लिए काम बन जाएगा। कोई भी स्त्री हो या पुरुष हो, हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में पागल हो जाएगी, दीवानी हो जाएगी। अगर कहीं भी जाते हैं, किसी पंचायत में जाते हैं, वहाँ पे हमेशा आप ही का जीत होगा। कहीं भी बातें, जिससे बातें कीजिएगा वो आपके तरफ आकर्षित हो जाएगा, चाहे वो कुंवारी लड़की हो या शादीशुदा महिला हो। आज मैं आप लोगों को लाइव बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी कुंवारी लड़की को या शादीशुदा महिला को हमेशा हमेशा के लिए अपने प्यार में पागल कर सकते हैं, दीवानी बना सकते हैं। वो भी सिर्फ आपको एक बार ही करना है, वो भी आप अपने घर बैठे कीजिएगा, किसी को मालूम भी नहीं चलेगा। आपको इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दस रुपया पंद्रह रुपया का ही खर्चा है, ठीक है। तो आइए हम बतलाते हैं कैसे इस टोटका को करना है। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। अगर कहीं भी दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए, गुरुजी यहाँ पे दिक्कत है, प्लीज़ हेल्प कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को भी दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो आइए बतलाते हैं कैसे इस टोटका को करना है। आपको करना क्या है, एक वशीकरण ताबीज़ बनाना है। ताबीज़ बनाने के लिए आपको काला धागा चाहिए, एक लवंग चाहिए जो फूल वाला लवंग हो, ठीक है, फूल वाला लवंग हो। उसके बाद में अक्षत चाहिए और उसके बाद में आपको जो सिंदूर होता है, सिंदूर आपको थोड़ी सी मात्रा में लेना है, ठीक है। कामाख्या सिंदूर इसको बोला जाता है, ठीक है। अब आपको इसको किस तरह से टोटका करना है, सिर्फ एक बार ही करना है, उसके बाद में तो आपका किस्मत चमक जाएगा। आप जिस भी लड़की या लड़का को चाहिएगा कि उसको हमेशा हमेशा के लिए अपने प्यार में पागल कर ले, तो हमेशा हमेशा के लिए आपकी गुलाम बन के रहेगी। मैं आप लोग से विनती करूंगा कि इस टोटका को किसी गलत व्यक्ति को नहीं बतलाइएगा। जो मैं मंत्र बताऊंगा उसको किसी गलत व्यक्ति को नहीं बतलाइएगा, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं अपने स्वार्थ के लिए इसका प्रयोग करते हैं, लड़की को अपने वश में करके गलत काम करते हैं। इसलिए आप इसे स्वार्थ के लिए प्रयोग नहीं कीजिएगा। अगर किसी से सच्चा प्यार करते हैं तो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो आइए हम बतलाते हैं कि आप अपने घर में ही बैठे किसी भी लड़की को कैसे हमेशा हमेशा के लिए पागल कर सकते हैं। कहीं भी जाइएगा कोर्ट कचहरी में तो हमेशा हमेशा आप ही का जीत होगा। जो मैं ताबीज़ बनाना बता रहा हूँ आप लोगों को, इस ताबीज़ को अगर पहन के जिसके पास अगर चले जाते हैं, जिससे बात करते हैं, वो आपके तरफ आकर्षित हो जाएगा। उसके बाद में आप उसको जो बोलिएगा वो वही करेगा। एकदम आपके लिए तो एकदम जान भी देने के लिए तैयार हो जाएगा। वो हर पल पल आपके बारे में ही सोचेगा। ठीक है, तो आइए बतलाते हैं कैसे इस टोटका को करना है। सबसे पहले आपको एक भोजपत्र खरीदना होगा। ठीक है, भोजपत्र आपको जहाँ पूजा का सामग्री मिलता है वहाँ पे दुकान में आपको भोजपत्र मिल जाएगा। भोजपत्र आपको खरीद लेना है, जो कि इतना बड़ा साइज में होता है। आपको भोजपत्र पे क्या करना है, शुक्रवार के दिन या मंगलवार के दिन, ठीक है, मंगलवार के दिन या शुक्रवार के दिन आपको यह टोटका करना है। रात्रि के 11 बजे से 2 बजे के बीच में करना है, या दिन में कर रहे हैं तो दोपहर में करना है। आपको 1 बजे से 3 बजे के बीच में ही करना है। आपको सुनसान जगह पे करना है या अपने घर में पूजा जहाँ पे करते हैं वहाँ पे करना है। करने से पहले आपको क्या करना है, एक दीपक जला लेना है, 5 अगरबत्ती जला देनी है, अपने सामने रख देनी है। रखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, मैं आपको मंत्र बता रहा हूँ। इस मंत्र को सबसे पहले आप भोजपत्र पर लिख दीजिएगा। ध्यान से देखिए, मैं पढ़ के बता रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी होगी। मोहिनी मोहिनी मैं करा, मोहिनी मेरा नाम, राजा मोहा प्रजा मोहा, मोहा शहर ग्राम, त्रिंजन बैठी नार मोहा, चौके बैठी को, अस्तर बहतर जिस गली में जावा, सौ मित्र सौ बैरी को जावे मंत्र फूरे वाचा, देखा महा मोहिनी तेरे इल्म का तमाशा। यह बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है मेरे भक्तों, इसका गलत प्रयोग नहीं कीजिएगा। यह एक सिद्ध मंत्र है और बहुत पुरानों से चला आ रहा है। इस टोटका इस टोटका के माध्यम से मैंने अब तक लाखों व्यक्ति का मैंने भला किया है, वशीकरण किया है। हमारे यहाँ डेली सौ से डेढ़ सौ व्यक्ति का वशीकरण होता है मेरे भक्तों। और अगर आप किसी को पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, भगा कर नहीं देखिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। ठीक है, अगर कहीं भी दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट में जाकर कमेंट कीजिए, गुरुजी यहाँ पर दिक्कत है, प्लीज़ हेल्प कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे। इसके बाद में आपको क्या करना है, इस मंत्र को आपको भोजपत्र पे लिख देना है। लिखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा।
आपको जो लवंग लिए हैं एक, इस लवंग को आपके शरीर से, ठीक है ना, स्पर्श करके अपने माथे से 21 बार घुमा करके इसको लिखे गए मंत्र पे, जो भोजपत्र पर लिखे हैं मंत्र, इस पे क्या करना है, आपको रख देना है इस प्रकार से, ठीक है। अपने सामने दीपक भी आगे जलाना है, ठीक है, अगरबत्ती जला देनी है, शांत जगह पे बैठ जाए, ठीक है। उसके बाद में आपको अपने सर से 21 बार इस लवंग को घुमा करके रख दे, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, जो सिंदूर है, सिंदूर को क्या करें, यहाँ पे चारों बगल मंत्र के ऊपर, ठीक है ना, भोजपत्र के ऊपर आपको छिड़क देना है इस प्रकार से। छिड़कने के बाद में आपको क्या करना है, अक्षत लेना है, ठीक है, अपने हाथ में इस प्रकार से लेना है अक्षत, ठीक है। लेने के बाद में इस मंत्र को आपको 7 बार पढ़ना है, ठीक है, 7 बार पढ़ना है। और पढ़ने के बाद में आपको क्या करना है, इसको इस पे इस प्रकार से रख देना है, ठीक है। रखने के बाद में आपको क्या करना है, अगरबत्ती उठाना है, ठीक है। अगरबत्ती उठाने के बाद में इस पे दिखा देना है, इस मंत्र पे दिखा देना है। उसके बाद में क्या करना है, ध्यान दीजिएगा मेरे भक्तों, यह जो अक्षत है, ठीक है ना, आपको क्या करना है, इसमें से थोड़ी सी मात्रा अक्षत ले लेना है और यह जो एक लवंग है इसको ले लेना है। ध्यान से देखिएगा, जैसे हम बता रहे हैं वैसे आपको करना है। थोड़ी सी मात्रा में अक्षत ले लेना है और एक लवंग ले लेना है। उसके बाद में भोजपत्र पे जो ये मंत्र लिखे हैं, इस मंत्र को क्या करना है, इस भोजपत्र को मोड़ करके छोटा सा बना देना है, मोड़ करके छोटा सा भाग बना देना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा, जो ताबीज का कवर मिलता है दुकान में, आपको वो कवर लाना है। कवर लाने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान दीजिएगा, इस लवंग को सबसे पहले अंदर रख दीजिएगा, किसी भी तरह से रख दीजिएगा। अगर इस तरह से नहीं जा रहा तो इसको तोड़ करके भी अंदर रख सकते हैं। इसके बाद में आपको क्या करना है, थोड़ी सी मात्रा में इस अक्षत को अंदर रख देना है। और उसके बाद में जो मंत्र जो मोड़े हैं भोजपत्र को, कागज़ के जैसा होता है वो भी, उसको क्या करना है, उस क्या जो ताबीज़ का कवर है उसमें अंदर रख देना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, अपने सर से दो बाल गिन करके दो बाल आपको लेना है और उसके बाद में ताबीज़ के भीतर रख देना है। उसके बाद में बाहर मोम भर देना है। मोम भरने के बाद में आप बस आपका काम बन गया। आपको करना क्या है, अगरबत्ती फिर पांच जलानी है और उस ताबीज़ को दिखाना है, धुपा देना है। उसके बाद में आपको काले धागे में इस ताबीज़ को क्या करना है, अपने गले में पहन लेना है, ठीक है। इसके बाद में इतना करने के बाद में आप जिस भी लड़की के सामने जाइएगा उसके तरफ देख करके इस मंत्र को अपने मन में सात बार बोल दीजिएगा, वो आपके तरफ आकर्षित हो जाएगी, आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, हर पल पल आपको ही याद करेगी।
आप कहीं भी पंचायत में जा रहे हैं, आप चाहते हैं कि वहाँ पे मेरा ही जीत हो, तो आप वहाँ पे पंचायत में जाए, आप इस मंत्र को 7 बार बोल दे, वहाँ पे सब कोई आपका ही बात मानेगा। कोर्ट कचहरी में जा रहे हैं, चाह रहे हैं कि वहाँ पे आपका जीत हो, तो ताबीज़ को पहनना ज़रूरी है, ताबीज़ को पहने रहना है। उसके बाद में क्या करना है, इस ऑफिसर के सामने आपको क्या करना है, अपने मन में इस मंत्र को 7 बार बोल दे, उसके बाद में बस आपका तो काम बन जाएगा, आपका ही जीत होगा। वहाँ पे कहीं भी जाते हैं, कहीं लड़ाई झगड़ा होता है, वहाँ पे जाइए, अपने मन में इस मंत्र को 7 बार बोल दे, उसके बाद में बाहर हवा में फूंक मार दे, उसके बाद में वहाँ पर लड़ाई झगड़ा कुछ ही क्षणों में बंद हो जाएगी, लड़ाई झगड़ा रुक जाएगी और वहाँ पे सब कोई आप ही का बात सुनेगा, आप ही का बात मानेगा। बस इतना जानिए मेरे भक्तों, ये एक आजमाया गया टोटका है और बहुत ही पावरफुल टोटका है, इसलिए मैं आप लोग से विनती करूंगा कि इसका गलत प्रयोग नहीं कीजिएगा, क्योंकि इसके प्रयोग से लड़की एकदम पागल हो जाती है आपके प्यार में। इसलिए अगर सच्चा प्यार करते हैं तभी इसका प्रयोग कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो नीचे कमेंट में कमेंट कीजिए, गुरुजी यहाँ पर दिक्कत है, प्लीज़ हेल्प कीजिए, हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे।